नमस्का प्यारे बच्चों मेरे चैनल इस्तरी लाइफ में मैं आप सबकाव वेलकम करती हूँ मेरे इस वीडियो के साथ अंतर बनी दियेगा आईए वीडियो आरम करते हैं यदि आप इस चैनल को सब्क्राइब कर बेल आइकान को प्रेस कर दीजे और वीडियो को शेयर करें तो जलिए आरम करते हैं आज हम पढ़ेंगे भारती दिहास के अंतरगर एक समराज्य है मुगल समराज्य, मुगल समराज्य के संस्थापक या मुगल समराज्य का पहला सासक बाबर के विशय में तो आईए जानते हैं बाबर के विशय में कुछ महत्वपूर्ण जानकारिय बाबर का जन्म हुआ था 14 फरवरी 1483 को फर्गना में बाबर का पूरा नाम जहिरुद्दीन मुहम्मद बाबर इनके पिता उमर्शेख मीर्जा इनके पिता उमर्शेख मीर्जा की मृत्यू के बाद फर्गना का शासक बाबर बना बाबर का शासनकाल 1526 से 1530 तक चला बाबर को भारत पर आक्रमन करने के लिए राणा सांगा और दवलत खान ने अलग-अलग निमंत्रन दिया था बाबर ने चार महत्तोपून युद्ध लड़े जो इतिहास के दरिष्टिकोंड से बहुत ही महत्तोपून है और चार युद्ध में बाबर विजी हुआ था तो आएए देखते हैं पहला युद्ध लड़ा था बाबर ने पानीपत का प्रथम युद्ध लड़ा गया था इब्राहिम लोदी और बाबर के बीज़ यह युद्ध हुआ था 21 अप्रेल 1526 को इसे युद्ध में बाबर ने पहली बार तोप खाने का प्रयोग किया था और इब्राहिम लोदी को मार कर दिल्ली परदिकार किया था अब सेकेंड आता है आपका खानवा का युद्ध खानवा का युद्ध हुआ था 17 मार्च 1527 यह युद्ध बाबर और मेवान के राणा सांगा के बीच लगया था इस युद्ध में बाबर वीजी हुआ था यह युद्ध जीतने के बाद बाबर ने गाजी की उपाधी धारन की थी थर्ड आता है आपका चंदेरी का युद्ध चंदेरी का युद्ध हुआ था 29 जनवरी 1528 बाबर और मेदेनी राय के बीच जिसमें बाबर ने मेदेनी राय को परास्त किया था अब फोर्था आता है आपका घागरा का युद्ध। घागरा का युद्ध हुआ था 6 मई 1529 जिसमें बाबर ने बंगाल की संयुक तसेना को परास्त किया था। प्रेश में बाबर की अचानक मृत्ती हो गई। उनके शव को पहले आगरा के आराम बाग में दफनाया गया। फिर बाद में काबुल में दफनाया गया। सडकों की माप के लिए गाज ए बाबरी का प्रयोग किया। और पानीपत का जो पहला युद्ध हुआ था। उसमें बाबर ने पहली बार तोप खाने का प्रयोग किया था। बाबर के चार पुत्र थे हुमायू, कामरान, असकरी और हिंदाग। बाबर ने अपनी आत्म कथा तुर्की भाशा में लिखी थी जिसे बाबर नामा कहा जाता है जिसका फार्टसी भाशा में अनुआद अधिकारी हुमायू, वाओ। कमेंट सेक्षन में बताएगा कि जानकारी आपको कैसी लगी इसी प्रकार की और जानकारी आप राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्क्राइब करें वीडियो को लाइक और शेयर करना न भूलें धन्यवाद।